आज मैं आपके लिए Google Pixel 2 और Pixel 2 XL की My Opinions, Indian Availability और Indian Pricing के अबारे में बताने वाला हूं और कुछ Google products जैसे की Chromebook हो गया, Pixelbook हो गया, Home is Max, Home Minis इसे के बारे पर थोड़ी मोरी डीटल्स में आपको देने वाला हूं ज्यादा मैं focus करूँगा Pixel 2 और Pixel XL 2 XL के बारे में So without being set, let's get started सबसे बात करते है, Pixel 2 और Pixel 2 XL की specs की बारे में तो Pixel 2 में आपको देखने को मिलता एक 5 इंच का Full HD का display और Pixel 2 XL में आपको देखने को मिलता एक 6 इंच का P OLED display जिसका resolution है Quad HD Plus दोनों को display है 18 DC09 में और दोनों को लगाया गया है, दोनों पे लगाया गया है 2.5D Codding Guardi Glass 5 तो काफे ची बात है display quality के बारे में की Pixel 2 XL काफी अच्छी display को सपोर्ट करता है और दोनों में आपको देखने को मिलता है Snapdragon 835 और दोनों में आपको मिलता है 2700mAh की बैटरी और पिक्सल 2 XL में आपको मिलता है 3520mAh की बैटरी तो बैटरी लाइप फोड़ी ज्यादा ही ज्यादा दी गई है Pixel 2 XL में तो कि इसके display भी काफी बढ़ी है और दोनों आपको phone देखता है दोनों में आपको मिल जाता है 12.2 Megapixel का F1.8 वारा कैमरा तो जिसको DxOMark ने स्कोर किया है 98 सबसे ज्यादा हाइस रेंटिंग कैमरा एवर है जो कि DxOMark याने की 98 इसकोर दिया गया है DxOMark की तलब से Pixel 2 और Pixel XL 2 को तो F1.8 वारा पाचा मिल जाता है आपको और बिलता है 8 Megapixel का Selfie का आमना जिसका पाचा रे 2 F2.4 और दोनों में आपको मल जाता है AR supported यानि कि augmented reality supported मल जाता है यानि कि अगर आपको फोटो लेते हो तो आप कोई भी चारेक्टर्स को आप प्लेक कर सकते हो यह काफी अजीब आते गूगल ने अपने डेमो में भी दिखाया था काफी interesting features मिल जाते है मतलब कि लगता है रियल और अग्यमेंटर रिलाइलिटी का कफी सब्सक्राइब जाता है दोनों कैमरा में आपको दोनों का दोनों के कैमरा मैं आपको फिरेंट और ब्सक्राइब में दोनों में आपको पोट्रेट फॉन बल जाता है गूगल ने कुछ F1.8 augmented lighting supported OIS and EIS with portrait shots तो दोनों का कैमरा एक्वल है सिर्फ डिफर्ट करता है स्क्रीन में और इसकी डिजाइन डिजाइन में थोड़ा मोना डिफरेंस होता है और दोनों आपको मिल जाता है लेंस का सपोर्ट यानि कि अब कोई भी object है अफित्या focus करती हो तो इसकी आप quirky रीडिंग ऑना क्यां गया है किसी कि तरब से अगर når सपरोपcrit को दोनों मैक दने को मिझेगे और अपको यूनिक फिचर मिलता है इसकोSTA publik फीचर यह अगर आप साइट से टॉच करते हैं अपने फोन को आपको गूगल असिस्टेंट आटोमेटिक लिए इनेवल कर दिया जाएगा तो यह भी काफी अच्छी बात है आपको मिलता था यह स्कुईज फीचर पर आपको पिक्सल टू और पिक्सल टू एक्सल में भी आपको स्कुईज फीचर देखने को मिलेगा और एक आपको में बाब रहा हूं थू इस दोनों फोन में आपको 3.5 mm headphone jack नहीं मिलेगा गूगल ने इसके स्केप कर दिया है 3.5 mm headphone jack पर आपको एक अन्वर्टर मिल जाएगा USB Type-C to Micro 3.5 mm headphone jack तो यही राग गूगल पिक्सल टू और पिक्सल टू और पिक्सल एक्सल टू की स्पेक्स की बार्ने में में हाइने इसका कामरा जो की दिएक्सल मार्क ने स्कोर्टिया 98 और इसकी डिजाइन थोड़ी मोड़ी अच आपको अलग अलग टाइप की करण्ट देखने को मिलेगा as compared to अलग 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 कलर्स तो मैं है रहता है इसका कैमरा इसकी यू आई का फिक्सल टू एक्सल की बहुत ही अच्छी है इसमें आपको मिलता है 16 कपी ओर डिस्पले जोगी आपको LG की 30 में देखने को मिलता है त इसपी की पाद आप चलते हैं प्राइसिंग की तरफ तो पिक्सल से जीने की प्रासिंग में स्टाट होँती है इंडिया में स्टार्ट होने वाली है और下 mover रूपी यह ईट सरी करूबर को ने आपको यह वर करा दिए जाएगा अब यूएस में प्राइसिंग की बात करें तो बेस विरियंट जने की पिक्सल 2 की प्राइसिंग चाट होती है 42,235 से और पिक्सल 2 एक्सल की प्राइसिंग चाट होती है 55,256 तो अल्मोस्ट डिफ्रेंस है 18,000 का दोनों फोन के प्राइसिंग में तो यह काफी बड़ा डिफ्रेंस है गुगल की तरफ से प्राइसिंग चाट है 256,000 डिफ्रेंस चाहिए आपको इसके लिए किन बचोगी और यह नहीं बचोगे पिक्सल 2 एक्सल में सिर्फ आपको से मिलता है आप दोनों की डिफ्रेंस की मैं आपको बता दों तो आपको पिक्सल 2 एक्सल मिलता है इसक्स इच प्योड डिस्पेली और अपको सिर्फ बड़े फोर मिलता है आप डिस्पेली स्विश्टी यह ना जाती है और कुछ एक्सल दिफ्रेंस नहीं मिलता है नोट 8 67,000 आपको मलता आता है 6GB plus 64GB variant 67,000 रुपीज में तो काफी बहतर फोन है as compared to Note 8 आपको Google Pixel में आपको काफी मोटे बेजल्स मिलता है पर Note 8 में आपको काफी clean UI clean बेजल्स मिलता है और काफी बहतर फोन है as compared to Pixel 2 XL सिर्फ इस आपको AR का support नहीं मिल जाता है पर आइफोन 8 भी आपको 73 के काता है जिसमें आपको आगने लेटे का support मिलता है और आइफोन का कैमरा भी काफी अच्छा है as compared to pixels और पिक्सल्स की बैटरी भी अच्छी जल्दी ट्रेट हो जाती है आपको आपको आपकी फोन बनाए इन अमेरी काफ से यह वैलोफो मनी फोन नहीं है आप मैं जालता है कुछ दूसरे प्रोटक्ट की तरफ जो गूगल ने लांच किया तक कल अपने शो में तो पैरे प्रोटक्ट की बात करूद हुआ है गूगल का हूम मेनी जिसकी प्राइ सब्सक्राइब काफी जाता हो जाएगा तो आप आपने पढ़े लिया होगा अर्टिकल सो मैं तो आपको से प्राइसिंग बताता रहा हूं और गूगल के हो मैक से बड़ा था स्पीकर रिसकी प्राइसिक प्राइसिए इंडिया से तो काफी 3.99 दोलर होती है जो 24,000 अप्र बत्राइस में आपको अपने आपको यह फिर प्राइसिंग इसे ने च्टी-पार्डशन रूपी से लिसमें आपको पिक्सल बुक पें का स्फ़ोट इम्लडन एक लिजिंगे इंड़े वेट हैं मिले मेतर तो यह मैं मैंड तिन प्र उप्रते बताएं आपको गूगल हो मै गिए अपने आठीकल पर लो विडियो पूरा तो पहुती लंबा हो जाएगा तो दोटाव से मेना ओपिनियुन्स पिक्सल 2 और ठीक्सल डू एक्सल के बाने में फोन काफी हायली प्रैस्ट है अग्र गूगल शाय में से विटी फॉटी फाइगे की आसपास पिक्सल टू एक्सल को और 60 के में लाउंज करें तो साय यह फोन हरे फोन को बुड़ी बुड़ी तरह से किल कर सकता था अब लगी काफी थर्टी आने वाला है वह वी काफी अच्छा फोन है तो पाई अगर आप तुम लांज कर दो So, if you like this video, give it a thumbs up if you didn't vote it on and please subscribe to my channel and don't forget to sell it with your friends So this is Amrit, signing off and hope to see you in my next video